हम Mobile Phone पर Scratch सॉफ्टवेयर का उपयोग करके एक छोटी कहानी बनाएँगे। कहानी की इमेजेस बनाने के लिए हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित टेक्स्ट टू इमेज टूल्स का उपयोग करेंगे। एक एआई आधारित टेक्स्ट टू इमेज ऐप है Imagine. इस ऐप में आप अपनी कहानी के लिए जो इलस्ट्रेशन चाहते हैं, उनको सिंपल इंग्लिश में आप डिस्क्राइब करते हैं और ऐप इस डिस्क्रिप्शन को इमेज में कन्वर्ट कर देती है। इन इमेजेस को फिर हम Scratch में स्प्राइट या बैकग्राउंड की तरह यूज़ करते हुए एक कहानी बना सकते हैं। जैसे मैंने ये कहानी बनाई है।
Daddy, what lies beyond those mountains?
I don't know. Probably something bad. We are happy here. Let's not risk finding out.
Ah, I would love to find out what lies beyond those mountains.
Would you like to find out what lies beyond the mountains? Well, you have decided to play it safe. It may or may not be the right choice, only the future will tell. Would you like to find out what lies beyond the mountains?
Great choice. Those who wander and are willing to take some risk, fantastic adventures await them.
Scratch में बनी इस कहानी को स्टेप बाय स्टेप बनाना सीखते हैं। आप Imagine AI art generator app Google Playstore से डाउनलोड कर सकते हैं। ये फ्रीमियम ऐप है, यानी ट्रायल फ्री है, फिर पे करना पड़ता है। हम फ्री ट्रायल यूज़ करेंगे। टेक्स्ट टू इमेज जनरेट करने के और भी कई टूल्स उपलब्ध हैं, आप ऑनलाइन सर्च कर सकते हैं। आप Scratch में जो कहानी बनाना चाहते हैं, उसमें आपको कैसी इमेज या इलस्ट्रेशन चाहिए, उसका डिस्क्रिप्शन आप Imagine ऐप में टाइप करें। जैसे अपनी कहानी की पहली इमेज के लिए मैं ये डिस्क्रिप्शन दे रहा हूँ। Man with a young girl standing on a large green field, there are mountains ahead, it is sunny. फिर आप कोई एक फ़िल्टर चुनें। यहाँ मैं पेंटिंग फ़िल्टर चुन रहा हूँ और फिर जनरेट बटन क्लिक करें। ऐप ने ये इमेज जनरेट करी। मुझे इस इमेज में और कोई चेंजेस नहीं चाहिए, इसलिए मैं इसे अपने फ़ोन में सेव कर रहा हूँ। फिर मैं अपनी स्टोरी के लिए एक और इमेज जनरेट करना चाहता हूँ। मैं डिस्क्रिप्शन, जिसको एआई भाषा में प्रॉम्प्ट कहते हैं, ये दे रहा हूँ। A young girl discovers a whole new world of new wonders. There is a path going far away to the horizon. Filter मैं फिर पेंटिंग चुन रहा हूँ और जो इमेज जनरेट हुई है मैं उसे सेव कर रहा हूँ। नेक्स्ट हम इन इमेजेस को यूज़ करके Scratch में स्टोरी बनाएंगे।
ये ट्यूटोरियल बनाते वक्त Mobile Phone पर Scratch उपलब्ध नहीं है, केवल Scratch जूनियर उपलब्ध है जिसमें लिमिटेड फीचर्स हैं। मगर Scratch सॉफ्टवेयर Mobile Phone में चलाने के लिए आप Pictoblox app use कर सकते हैं। प्ले स्टोर से Pictoblox app इंस्टॉल करें। Pictoblox app लॉन्च करके उसमें एक नया प्रोजेक्ट शुरू करें। जो दो इमेजेस हमने जनरेट करी हैं हम उनको एज स्प्राइट्स यहाँ ऐड करेंगे और ये जो यहाँ डिफ़ॉल्ट स्प्राइट है इसको मैं डिलीट कर रहा हूँ। नई स्प्राइट ऐड करने के लिए मैं अपलोड न्यू स्प्राइट में जाके जो मैंने इमेजेस सेव करी हैं उनको लोड कर रहा हूँ। ये जो पहली इमेज है मैं इसको सिलेक्ट करके फर्दर एडिट कर रहा हूँ और यहाँ पैरामीटर्स में मैं इसका साइज़ कर रहा हूँ 150। तो अब ये इमेज हमारे पूरे स्टेज को ठीक से कवर कर रही है। इसके बाद हमारे को अपनी कहानी बनानी है। तो हम अपनी कहानी बना रहे हैं जिसमें हम कह रहे हैं कि जो लड़की है वो अपने फादर से पूछ रही है कि what lies beyond the mountains. इसको अगर आप टेक्स्ट ओनली करना चाहते हैं तो यहाँ लुक्स में जाके आप ये से की कमांड्स यूज़ कर सकते हैं। पर अगर आप इसमें वॉइस ओवर भी ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ एक्सटेंशंस में जाकर हम टेक्स्ट टू स्पीच का एक्सटेंशन ऐड कर रहे हैं। ये जो लड़की है इसको कुछ कहना है, पर यहाँ पर क्योंकि हमने ये एक ही इमेज है तो अब हमारे को इसमें अगर दो अलग-अलग डायलॉग्स चलाने हैं, एक लड़की के लिए और एक उसके फादर के लिए, इसके लिए हम दो स्प्राइट्स और ऐड करेंगे। तो यहाँ पर ये जो लड़की है इसके बाल काले हैं, तो जो हम एक नेक्स्ट स्प्राइट ऐड कर रहे हैं उसको मैं यहाँ पेंट कर रहा हूँ और पेंट में मैं यहाँ पे कलर जो है इसको ब्लैक करके मैं एक आ, यहाँ पर एक सिंपल छोटा सा डॉट लगा रहा हूँ और फिर यहाँ पर हम पैरामीटर्स में जाके इसका नाम जो है वो बदल सकते हैं। तो मैं इस स्प्राइट का नाम गर्ल डॉट रख रहा हूँ। पहले हमारे को इस प्रोजेक्ट को सेव कर लेना चाहिए, तो मैं यहाँ पर सेव हाँ करके प्रोजेक्ट का नाम दे रहा हूँ गर्ल स्टोरी और इसे सेव कर रहा हूँ। ये जो हमने ब्लैक डॉट क्रिएट किया है, हम चाहते हैं कि ये हम कहीं इस लड़की पर प्लेस कर दें ताकि फिर जब हम डायलॉग्स लिखेंगे तो वो ठीक जगह उसका एरो पॉइंट होगा। इसके लिए मैं इस बैकग्राउंड स्प्राइट पर जाकर इसको हाइड कर रहा हूँ और फिर मैं ये जो आ, हमारा जो ये डॉट स्प्राइट है इसको मैं मूव कर रहा हूँ अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पर जहाँ पर कि वो लड़की है, और फिर मैं इसको वापस अनहाइड कर रहा हूँ। मैं सेम प्रोसेस रिपीट करूँगा ये जो आदमी है इसके लिए, और इसकी शर्ट जो है ये ग्रीन है, तो मैं एक ग्रीन डॉट बनाकर उसको यहाँ प्लेस कर दूँगा।
अब ये जो दो डॉट स्प्राइट्स हमने क्रिएट किए हैं, ये हमारे दो कैरेक्टर्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और हम चाहते हैं कि ये जो गर्ल कैरेक्टर है, ये अपना पहला डायलॉग बोले। तो मैं ये ठीक स्प्राइट सेलेक्ट करके यहाँ पर वॉइस ओवर ऐड कर रहा हूँ, जिसके लिए मैं टेक्स्ट टू स्पीच में जाके स्पीक का ये प्रोग्रामिंग ब्लॉक ला के यहाँ इस लड़की का पहला जो डायलॉग है वो लिख रहा हूँ, daddy what lies beyond the mountains. और मैं चाहता हूँ कि जब ग्रीन फ्लैग क्लिक हो तो ये लड़की ये डायलॉग बोले। हम इसको टेस्ट करके देख सकते हैं।
Daddy, what lies beyond the mountains?
तो ये ठीक काम कर रहा है। अगर हम चाहते हैं कि वॉइस ओवर के साथ साथ टेक्स्ट भी अपीयर हो तो वापस लुक्स में जाके यहाँ से के दो ब्लॉक्स हैं, एक टाइम कंट्रोल्ड है, दूसरा टाइम कंट्रोल नहीं है। तो मैं बिना टाइम कंट्रोल वाला ब्लॉक यहाँ ला के सेम जो डायलॉग है वो यहाँ पे टाइप कर रहा हूँ।
Daddy, what lies beyond the mountains?
तो अब वॉइस ओवर और जो पोजीशन है इस टेक्स्ट ब्लॉक की ये ठीक आ रही है, क्योंकि हमने यहाँ पर डॉट जो है इसको इस लड़की की इमेज पर प्लेस किया है। नेक्स्ट हम चाहते हैं कि जो ये फादर है ये डायलॉग बोले, तो इसको मैसेज देने के लिए कि अब इसकी बारी है डायलॉग बोलने की, मैं इवेंट्स में जाके यहाँ कह रहा हूँ कि ब्रॉडकास्ट मैसेज और मैसेज है ये डी वन यानी डॉटर वन का ये पहला मैसेज है। फिर फादर की स्प्राइट को सिलेक्ट करके यहाँ हम कह रहे हैं when I receive D one, तो अब जो नेक्स्ट डायलॉग है वो फादर का है, जिसको अगर हम वॉइस ओवर में चाहते हैं तो मैं टेक्स्ट टू स्पीच सेलेक्ट करके पहले यहाँ पर वॉइस जो है वो बदल रहा हूँ, क्योंकि हम ये जो एल्टो वॉइस है ये लड़की की वॉइस है, तो मैं यहाँ ये टेनर सेलेक्ट कर रहा हूँ और फिर मैं इसका डायलॉग बोल रहा हूँ I don't know probably something bad. फिर अगर हम यहाँ पर भी डायलॉग बॉक्स ऐड करना चाहते हैं तो वापस लुक्स पे जाके ये से ब्लॉक बिना टाइम वाला ये लाके हम कह रहे हैं यहाँ पर यही डायलॉग मैं टाइप कर रहा हूँ। फिर हम इसका नेक्स्ट डायलॉग ऐड कर रहे हैं, we are happy here let's not risk finding out, और इसी को हम वीओ में भी चाहते हैं तो मैं यहाँ पर रिपीट कर रहा हूँ। हम इसको टेस्ट करके देख सकते हैं।
Daddy, what lies beyond the mountains?
I don't know. Probably something bad. We are happy here. Let's not risk finding out.
तो अभी ये जो डायलॉग बॉक्सेस हैं ये डिसअपियर नहीं हो रहे हैं। ये ठीक करने के लिए मैं ये गर्ल स्प्राइट पे जाके हम चाहते हैं कि जब ये डायलॉग ख़त्म हो जाए तो उसके बाद ये डायलॉग बॉक्स जो से का है ये डिसअपियर हो जाए। इसके लिए मैं फिर लुक्स में जाके यहाँ अब ये टाइम्ड वाला डायलॉग बॉक्स ला रहा हूँ और जो टेक्स्ट है इसको डिलीट करके यहाँ एक स्पेस डाल रहा हूँ और जो ये जो टाइम है इसको मैं बहुत छोटी ड्यूरेशन कर रहा हूँ। तो यहाँ पे हम इसेंशली क्या कर रहे हैं कि ये डायलॉग बोलकर एक ये खाली डायलॉग बॉक्स आएगा, पर ये बहुत ही छोटी ड्यूरेशन के लिए अपीयर होगा, होपफुली दिखाई नहीं देगा। और इसके बाद हम चाहते हैं कि जो ब्रॉडकास्ट मैसेज से पहले एक थोड़ी सी हम वेट डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पर एक वन सेकेंड की वेट डाल रहा हूँ। एंड सेम चीज़ हम चाहते हैं कि यहाँ पर ये सब बोलने के बाद ये जो डायलॉग बॉक्स है ये डिसअपियर हो जाए। तो मैं फिर से लुक्स में टाइम्ड ब्लॉक लाकर सब कुछ डिलीट करके एक एम्प्टी स्पेस डालकर यहाँ पर टाइम को फिर बहुत शॉर्ट ड्यूरेशन कर रहा हूँ। प्रोजेक्ट को बार बार सेव कर लेना चाहिए। अब हम इसको टेस्ट करके देख सकते हैं।
Daddy, what lies beyond the mountains?
I don't know. Probably something bad. We are happy here. Let's not risk finding out.
तो ये अब डायलॉग बॉक्सेस ठीक काम कर रहे हैं। ये फादर स्प्राइट के डायलॉग्स ख़त्म हो गए हैं। तो अब ये एक मैसेज ब्रॉडकास्ट कर दे। तो इसके लिए हम इवेंट्स पर जाके यहाँ पर ब्रॉडकास्ट मैसेज की कमांड ला के एक नया मैसेज कर रहे हैं एफ़ वन फादर वन और यहाँ पर भी हम मे बी एक छोटी सी वेट डाल देते हैं। फिर हम गर्ल स्प्राइट को सिलेक्ट करके यहाँ पर हम कह रहे हैं when this message is received यानी कि when I receive F one फिर हम इसका नेक्स्ट डायलॉग कहना चाहते हैं। तो फिर हम लुक्स में जाके यहाँ पर आ, हम यहाँ क्योंकि ये लड़की अपने से सोच रही है ये बात हम ये थिंक का ब्लॉक ला सकते हैं। इसकी वजह से क्या होगा कि केवल जो डायलॉग बॉक्स है उसमें डॉट्स अपीयर होंगे as if she is thinking. तो यहाँ पर अब हम इसका नेक्स्ट डायलॉग कह रहे हैं I would love to find out what lies beyond those mountains. और हम फिर इसका वीओ ऐड करना चाहते हैं। तो यहाँ पर हमारे को फिर से वॉइस जो है वो सेटअप करनी पड़ेगी बैक टू एल्टो, क्योंकि फादर के लिए हमने वॉइस चेंज करी थी। तो ये वापस हम लड़की की वॉइस कर रहे हैं और फिर हम यहाँ कह रहे हैं कि ये जो डायलॉग है ये सेम डायलॉग यहाँ रिपीट हो। तो मैं इस डायलॉग को कॉपी करके मैं पेस्ट कर रहा हूँ।
और ये डायलॉग बोलने के बाद फिर से हम चाहते हैं कि जो टेक्स्ट बॉक्स है वो डिसअपियर हो जाए। तो इसके लिए मैं लुक्स में जाके एक टाइम्ड थिंकिंग का बॉक्स ला रहा हूँ और इसको आ, सब डिलीट करके एक स्पेस डालकर यहाँ पर इसका टाइम, इसकी ड्यूरेशन जो है ये भी बहुत शॉर्ट कर रहा हूँ। फिर से इसको टेस्ट करके देख सकते हैं।
Daddy, what lies beyond the mountains?
I don't know. Probably something bad. We are happy here. Let's not risk finding out.
Ah, I would love to find out what lies beyond those mountains.
यहाँ मैंने गलती से ये टाइम्ड ब्लॉक लगा दिया है, तो यहाँ हमें टाइम ब्लॉक नहीं चाहिए क्योंकि टाइम ब्लॉक में पहले ये कमांड एग्जीक्यूट होगी फिर नेक्स्ट कमांड एग्जीक्यूट होगी, वेयर एज जो बिना टाइम वाला ब्लॉक है उसके अंदर कमांड एग्जीक्यूट होनी शुरू होगी और फिर नेक्स्ट कमांड भी साइमल्टेनियसली हो जाएगी एग्जीक्यूट। यहाँ पर अब हम यूज़र से पूछना चाहते हैं कि would you like to find out what lies beyond the mountains. तो इसके लिए हम यहाँ से एक ये मैसेज ब्रॉडकास्ट कर रहे हैं। तो ये D two daughter two message है हमारा। और अब हम सिंपली बैकग्राउंड में जाके कह सकते हैं क्योंकि हमारे को केवल एक बैकग्राउंड में वॉइस ओवर देना है। When I receive D two, तो यहाँ पर हम कुछ वॉइस ओवर में कुछ कहना चाहते हैं। तो हम यहाँ कह रहे हैं कि set the voice to giant ताकि वॉइस बदल जाए, और स्पीक में हम कह रहे हैं would you like to find out what lies beyond the mountains. यहाँ पर अब हम यूज़र को येस और नो की ऑप्शन देना चाहते हैं, तो इसके लिए हम दो स्प्राइट्स और ऐड करेंगे, एक है वाई और एक है एन। हम चाहते हैं कि ये दोनों स्प्राइट्स जो हैं ट्रिगर हों, तो यहाँ पर फिर से हम एक मैसेज ब्रॉडकास्ट करेंगे। तो मैं इस मैसेज का नाम दे रहा हूँ येस और नो। और अब हम यहाँ कह रहे हैं येस स्प्राइट को कि जब ग्रीन फ्लैग क्लिक हो तो ये स्प्राइट हिडन रहे। तो मैं लुक्स में जाके यहाँ हाइड ला रहा हूँ और फिर हम कह रहे हैं कि when I receive yes और नो देन शो, और सेम कमांड हमारे को एन के लिए भी यही दो कमांड्स करनी है। फिर अगर यूज़र ये स्प्राइट क्लिक करे एन तो कुछ और सेट ऑफ इवेंट्स होगा, और अगर यूज़र वाई क्लिक करे तो कुछ और सेट ऑफ इवेंट्स होगा। तो ये डिटरमिन करने के लिए कि यूज़र ने वाई से क्लिक किया कि एन क्लिक किया, हम यहाँ पर फिर से इवेंट्स में जाके कह रहे हैं कि when this sprite is clicked, यानी कि यहाँ होगा कि जब एन क्लिक होगा तो कुछ होगा। तो हम फिर से यहाँ पर एक और नया मैसेज डाल रहे हैं कि when if N is clicked, तो हम कह रहे हैं कि नो, अगर यूज़र ने कहा no I don't want to see what lies beyond the mountain, तो क्या होगा। एंड लाइकवाइज हम वाई के लिए भी यही कह रहे हैं when this sprite is clicked broadcast a new message called yes. तो अगर यूज़र ने नो सेलेक्ट किया तो हम यहाँ पर अब कह रहे हैं कि अगर message when I receive no, फिर से जाइंट की आवाज़ सेटअप कर देते हैं। जाइंट की आवाज़ में ये जाइंट कह रहा है oh you have decided to play it safe, it may or may not be the right choice, only the future can tell. हम येस और नो की जो स्प्राइट्स हैं इन, इनको ठीक से इनकी प्लेसमेंट कर देते हैं। नेक्स्ट हम प्रोग्राम करना चाहते हैं कि अगर यूज़र वाई सिलेक्ट करे तो क्या हो। यूज़र अगर वाई सिलेक्ट करेगा तो येस जो मैसेज है ये ब्रॉडकास्ट होगा, और अगर ये मैसेज ब्रॉडकास्ट हो रहा है तो हम चाहते हैं कि जो हमारा दूसरा हमने इमेज क्रिएट करी थी Imagine में, Imagine ऐप में, वो यहाँ पे अपीयर हो जाए। तो इसके लिए मैं एक नया स्प्राइट ऐड कर रहा हूँ और यहाँ अपलोड स्प्राइट को क्लिक करके जो हमारी सेकंड फ़ोटोग्राफ हमने जनरेट करी थी मैं इसको सिलेक्ट कर रहा हूँ। ये जो अब नई स्प्राइट हमारी आ गई है which is the second image, इसको हम पहले तो ठीक कर देते हैं। तो हम यहाँ पर इसका साइज़ 150 कर देते हैं और इसको एडजस्ट कर देते हैं ताकि ये पूरा हमारा स्टेज कवर हो जाए। इस स्प्राइट की प्रोग्रामिंग में कह रहे हैं when green flag is clicked hide and when I receive the message, uh, yes then show. और अगर मैसेज येस है यानी कि यूज़र ने कहा है I would like to see what is beyond the mountains, तो हम यूज़र को कुछ कहना चाहते हैं। तो फिर से मैं यहाँ टेक्स्ट टू स्पीच में जाके again in the voice of the giant हम कहना चाहते हैं कि great choice, those who wonder and are willing to take some risks, fantastic adventures await them. तो मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर ये जब डायलॉग बोला जाए तो टेक्स्ट भी हमारे को दिखे। तो इसके लिए फिर से मैं से ब्लॉक ला रहा हूँ बिना टाइमिंग के। मैं ये पूरा डायलॉग कॉपी कर रहा हूँ। और अगर आप इसमें एक बैकग्राउंड साउंड ऐड करना चाहते हो तो आप कोई भी स्प्राइट चुनकर उसमें एडिट में जाके साउंड सेलेक्ट करके यहाँ पर ऐड साउंड में आप कोई अप्रोप्रिएट लूप जो है वो डाल सकते हो। तो ये मुझे साउंड ठीक लग रही है तो मैं इसको सिलेक्ट कर रहा हूँ। यहाँ कह रहा हूँ कि when green flag is clicked play the sound emotional piano, और मैं कंट्रोल ब्लॉक्स में जाके इसको एक फॉरएवर ब्लॉक के अंदर डाल रहा हूँ। और ये जो बैकग्राउंड साउंड है ये थोड़ी लोअर वॉल्यूम पे प्ले करे, इसके लिए हम हम यहाँ पे कमांड दे रहे हैं कि set the volume to maybe just 50%।
तो अब हम इसको टेस्ट करके देख सकते हैं।
Daddy, what lies beyond the mountains?
I don't know. Probably something bad. We are happy here. Let's not risk finding out.
Ah, I would love to find out what lies beyond those mountains.
Would you like to find out what lies beyond the mountains? Well, you have decided to play it safe. It may or may not be the right choice. Only the future will tell. Great choice. Those who wander and are willing to take some risks, fantastic adventures await them.
तो आई होप आपको ये प्रोजेक्ट पसंद आया। ये पूरा प्रोजेक्ट आप अपने Mobile Phone पर बना सकते हैं।